इस सादगी पर कौन न मर जाए खुदा। तो क्या अनन्या, इस पर अब मैंने जो खुदा कहा मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए या सफाई देनी चाहिए? आज चकल्लस का विषय यही है, क्योंकि सीमा हैदर ने एक बार अल्लाह कहा तो उसके बाद उसने माफ़ी मांगी। आशीष, आप बताइए कि ये पूरी खबर है क्या, आखिर क्यों उसने उस पर सफाई दी? ऐसा क्या था कि उन्होंने कहा कि अय अल्लाह और फिर उसके बाद इतना ट्रोल हुई या इतने सवाल उठे कि उसको सफाई देनी पड़ी?
देखिए, जो वीडियो दिखाई दे रहा है जिस पर एक बवाल मचा हुआ है, एक वो गिफ्ट पैक अपना खोल रही हैं सचिन के साथ, और कोई भी, क्योंकि आजकल गिफ्ट बड़ा पैक करके बड़े आराम से भिजवाए जाते हैं, उनको देश भर से गिफ्ट मिल रहे हैं, तो धीरे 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 एक परत खोलते हैं, दो परत खोलते हैं, तो उनके मुंह से निकला कि अरे राह, ये क्या, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अरे राह कितना और जल्दी से खोलो, ऐसा करके निकला।
अल्लाह निकला या अरराह निकला?
अब उतनी बात को, अरे राह को लोग अल्लाह या अल्लाह करके उसको वायरल कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे नहीं अल्लाह नहीं कहा या अल्लाह नहीं कहा है, सुनाई दे रहा है साफ साफ। मैंने भी कई बार सुनने की कोशिश की, लेकिन थोड़ा साफ कभी सुनाई दिया, कभी कुछ और सुना, कभी यारा सुनाई दे रहा है, कभी आरा सुनाई दे रहा है। और जब मुझे दो बार कंफ्यूजन हुई तो लोग तो पता नहीं क्या क्या निकाल लिए, इसका मतलब वो या अल्लाह मतलब निकाल रहे हैं। लेकिन सीमा हैदर ने इस पर सफाई दी है और उन्होंने कहा है कि मेरे मुंह से श्री राम, जय श्री राम, राधे कृष्णा, भारत माता, वंदे मातरम, ये सब निकल सकता है, लेकिन अब जो कि वो हिंदू धर्म में आ चुकी हैं, अब उनके मुंह से या अल्लाह या अल्लाह कभी जिंदगी में नहीं निकलेगा। और ये कहते हुए भी उन्होंने उन शब्दों का उच्चारण नहीं किया है, मैं तो कर रहा हूं ना, उन्होंने वो शब्द ही इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि उन्होंने कहा कि ये मेरे मुंह से निकल ही नहीं सकता।
ये अनन्या, आप क्या सोचती हैं कि ये
मैं ये सोच रही हूँ कि ये पूरी तरह से फेक है। अगर आपके मुंह से अल्लाह निकल भी गया तो क्या हो गया? आप क्या बचपन से ही हिंदू थे? और हिंदू हम आपस में भी बहुत बार इस तरह के वर्ड्स बोल देते हैं, उर्दू के बहुत सारे वर्ड्स हम बोलते हैं, अल्लाह भी कभी-कभी निकल जाता है बहुत सारे लोगों के, अगर मुंह से निकल गया तो इसमें सफाई देने की ज़रूरत क्या है? मुझे लगता है कि ये और ज़्यादा बताता है कि वो थोड़ी सी फेक है, क्योंकि अगर ऐसा निकल भी गया था तो वो बचपन से हिंदू नहीं है, वो बॉर्न हिंदू धर्म में नहीं हुई है, उन्होंने हिंदू धर्म अपनाया है। तो अगर निकल भी गया था तो मुझे लगता है कि सीमा हैदर को इस पर सफाई देने की ज़रूरत क्या थी?
नहीं, मैं रोहित जी से समझना चाहता हूं, क्योंकि चचा गालिब की दिल्ली से आप ताल्लुक़ रखते हैं, आप गए हैं हवेली में, आप ये बताइए,
<laughs> हाँ बताइए बताइए, पूछिए तो सही, पहले <laughs> पहले सवाल तो पूछिए, आप तो हंस गए एकदम से।
मैं ये कह रहा हूं कि क्या सीमा हैदर को या तो वो वर्ड आपने निकाला, क्या उसको सफाई देना बनता था?
देखिए, सफाई मुझे लगता है कि सफाई देनी चाहिए थी, और जो बात अनन्या ने कही मैं पूरी तरह से उसको बैक कर रहा हूँ कि अगर निकल भी गया तो क्या बड़ी बात है। आप इतनी उम्र तक आप यही कहते रहे होंगे, और अगर निकल भी गया क्योंकि तो मुझे नहीं लगता कि इस पर सफाई देने की ज़रूरत थी या किसी भी तरह से ये सब कहने की ज़रूरत थी कि नहीं अब मेरे मुंह से कभी निकलेगा ही नहीं, मेरे मुंह से जय श्री राम निकलेगा। ठीक है, आप यहाँ हैं, यहाँ पर कह रही हैं, आप दिखावे के लिए कह रही हैं, जिस भी चीज़ के लिए कह रही हैं, लेकिन उस पर सफाई नहीं कि इतने साल तक आप जिस धर्म में रहीं, इतने साल तक आपने जिस धर्म को माना और हिंदुस्तान आने के बाद अब आप जय श्री राम के नारे लगा रही हैं, अच्छी बात है, लेकिन इस पर सफाई देना कि नहीं मेरे मुंह से तो निकल ही नहीं सकता, गलती से भी नहीं निकल सकता, ऐसा नहीं वैसा नहीं, तो नहीं, मुझे नहीं लगता कि सफाई इस पर देनी चाहिए थी। और सफाई वो दे रही हैं तो वो बहुत गलत कर रही हैं सफाई देके। और देखिए, हमको लगता है कि हमको सभी धर्मों का सम्मान करना चाहिए, और अगर निकल भी गया मुंह से तो उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि ये बात छुपी तो है नहीं कि वो इस्लामिक कंट्री से आई थी और
नहीं, कई
और ये मुझे लगता है ये बता रहे हैं कि भाई वो अपने जिस धर्म में वो रही हैं उसको हेट कर रही हैं।
मुसलमान थी।
अरे निकल गया तो ठीक है, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीजें बोल देते हैं अपने धर्म को लेकर और निकल गया, उसमें आपको सफाई देने
नहीं, कई बार ऐसा निकलता है, ये शब्द निकलता है कि खुदा करे उनकी जोड़ी सलामत रहे, तो
ये हाँ बिल्कुल, ये हमारे मुंह से भी कभी भी निकल जाता है। हम हे भगवान कहते हैं, हे ईश्वर कहते हैं। कई बार ऐसा होता है बातचीत में कि आप अभी चार लोगों के साथ ऐसे बैठे हो तो आप बोल देते हैं कि यार खुदा, ये बहुत कॉमन टर्म है, खुदा या अल्लाह बहुत कॉमन टर्म है बोलना, इसमें कोई बुराई नहीं है।
और ओह गॉड ये क्या हो गया।
अब आप कहेंगे हाँ ओ गॉड कहेंगे तो आप क्रिश्चियन हो गए, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। तो ये तो एक बहुत बेसिक सी चीज़ है और एक ह्यूमन नेचर है कि हाँ आप, मुझे नहीं लगता कि इसमें उनको सफाई दे के गलती की, सीमा ने सफाई दे के गलती की। वीडियो मैंने भी सुना है, उसमें बहुत सारी चीज़ क्लियर नहीं है। मतलब अब आप उसको जिस इंटेंशन से सुनेंगे मुझे लगता है वही आपको सुनाई देगा। अब अरारा, जैसे आशीष ने बताया, अरारा का कोई मतलब तो है नहीं, और कोई गिफ्ट किसी का खोल रहा है तो यारा क्यों बोलेगा, तो कुछ और हो सकता है उच्चारण हो, और अगर बोला भी है, हाँ हो सकता है निकल गया, लेकिन बुराई उसमें नहीं है।
अगर उन्होंने सफाई दी है तो मुझे लगता है कि या अल्लाह में भी उन्होंने बोला हो तो तभी उन्हें लगा कि भाई ओहो मेरे मुंह से क्या निकल गया और मुझे सफाई देनी पड़ेगी। इसकी जरूरत थी नहीं, बिल्कुल भी नहीं थी मुझे लगता है।
नहीं, वो कहते हैं ना कि नया नया मुल्ला ज्यादा प्याज खाता है टाइप का कुछ, <laughs> क्या ऐसा कुछ है?
सीमा हैदर सफाई दे करके अपने आप पर एक सवाल खुद ही खड़ा कर रही हैं कि इसमें सफाई देने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये तो एक नेचुरली है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बोलते हैं ना कि तकिया कलाम वाली जो चीज़ें होती हैं ज़बान से खुद ही खुद निकल जाती हैं। जैसे मैं अगर मेरी ज़बान से निकल जाता है हे राम, तो इसमें क्या गलत है, क्या गलत है इसमें? इसमें धर्म का तो कोई मतलब ही नहीं है, धर्म का मतलब थोड़ी है इसमें।
ये
अच्छा, मुझे एक चीज़ और जाननी है कि क्या आशीष, क्या सीमा हैदर ने ये वीडियो अपने सोशल मीडिया पे शेयर किया है, जो सफाई देने वाला वीडियो है?
हाँ, सोशल मीडिया पर भी शेयर किया है और मुझे नहीं, मेरे पास है वीडियो, मैं मेरे पास है।
मैं उसको ढूंढ लेता हूँ, इतने आप बात कीजिए इससे। नहीं तो अगर उन्होंने आपको, अगर सिर्फ पर्सनली आपको भेजा है तो फिर मुझे लगता है कि ये प्रचारित करने के लिए किया गया है। अगर पर्सनली इसको भेजा है कि नहीं आप इसको ऐसे करिए, ये तो फिर प्रचारित करने के लिए किया गया है।
नहीं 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 नहीं, प्रचारित करने के लिए नहीं किया गया, सोशल मीडिया पर भी उन्होंने डाला वीडियो ये है।
मैं देखता हूँ, मैं सोशल मीडिया देखता हूँ,
और दूसरी बात ये,
आप कभी या खुदा बोलते हैं कि नहीं बोलते?
नहीं मैं तो बोलता हूँ, लेकिन जैसे अभी इन्होंने कहा कि उस वीडियो को आप जितनी बार,
निकल जाता है,
ओ my God कभी बोलते हैं कि नहीं?
एक मिनट, जैसे जैसे उन्होंने कहा कि इस वीडियो को जितनी बार आप सुनेंगे आपको सुनने वाले की जैसे जाकी जैसी भावना वैसी ताकि प्रभु मूरत तूने देखी तैसी वाली बात हो गई ना। वो वीडियो जितने बार सुनेंगे, नहीं एक मिनट, नहीं
ये same goes to Seema Haider, उसकी भावना ऐसी थी।
सेम सेम नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं,
Same goes to Seema Haider, ये same words goes to
same नहीं,
मेरी बात सुन, जो वीडियो आपने सुना नहीं शायद, नहीं कौन सा कौन सा कौन सा, हाँ उसमें खोल रही है ना, वो वीडियो आपने देखा नहीं है।
Seema Haider. मैंने सुना है वीडियो, आपने दिखाया मुझे वीडियो, मैंने सुना। आप उसी की बात कर रहे हैं जिसमें वो गिफ्ट रैप खोल रही है।
उसमें मुझे नहीं लगता कि उन्होंने या अल्लाह बोला है, वो सुनाई बिल्कुल नहीं दे रहा है।
सर आपको नहीं लगता सीमा हैदर नाटकीय प्रारूप बना लिया है उन्होंने? कभी भी कोई भी इंसान होता है, साइकोलॉजी के हिसाब से चले जाइए या फिर आदत के हिसाब से चले जाइए, जब वो काफ़ी एक्साइटेड होता है या नींद से तुरंत जग के उठा होता है, उस टाइम उसकी सच्चाई जो होती है वही सामने आती है। तो या अल्लाह जब एकदम एक्साइटेड थी गिफ्ट को लेकर के, तो मुझे लगता है या अल्लाह ही बोला। आपने कह रहे हैं कि आरा आरा बोला या कुछ बोला, या अल्लाह ही उन्होंने बोला है।
क्या क्या बोला? अरे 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 अरे, क्या क्या बोला? बोला क्या एग्जैक्ट बताइए।
आ रहा नहीं
नहीं, आरा नहीं बोला होगा सर, अल्लाह ही बोला।
अरे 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 अरे
नहीं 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 आ रहा नहीं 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 अल्लाह नहीं बोला,
जब एक्साइटेड होंगी तो उन्होंने अल्लाह ही बोला होगा।
अरे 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 अरे,
आ रहा नहीं बोला, आ रहा बोला है।
क्या?
उसका मतलब क्या होगा सर?
उसका मतलब वो या अल्लाह कुछ निकाल रहे हैं। अरे मतलब होता है, अरे यार जल्दी कर आप, नहीं नहीं आप
नहीं, निकाल नहीं रहा सर, सच्चाई यही है।
ये जो गिफ्ट रैप करने का जो वीडियो है वो किसने डाला है, किसने अपलोड किया?
तो अगर देखो ना,
सीमा ने
नहीं नहीं, आप बोलते हैं कभी अरे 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 अरे,
खुद ही अपलोड कर दिया।
खुद का अपलोड किया था,
नहीं,
और
उसी को फिर वहां दिखा दिया।
इसमें कोई बुराई नहीं है। देखिए, इसमें ऐसा नहीं है कि अगर मुंह से निकल गया तो कुछ गलत है या कुछ नहीं है। इसमें किसी भी तरीके से मतलब टारगेट करने वाली बात नहीं है। अगर मुंह से निकल गया तो निकल गया, उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था, तो उससे वो छोटी नहीं हो जाती। अगर ऐसा हुआ है तो एक्सेप्ट कर लेने में।
नहीं नहीं, आप कभी बोलते हैं कोई गिफ्ट खोलते हैं अरे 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 अरे,
लेकिन हाँ, वही मैं कह रहा हूँ, ऐसा कभी नहीं होता। हम तो याद, जैसे कोई अब मान लो अच्छी चीज़ मिलेंगी, अरे यार क्या बढ़िया चीज़ है, इस तरीके से बात कर लेंगे, या हाँ इस तरह की बात कर लेंगे, या कुछ अच्छा लगा, ओ गॉड वाह, हे भगवान क्या किया,
हाँ अरे यार ठीक है,
एक टीवी सीरियल नहीं था वो जो एक लेडी बोलती थी आ रहा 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 रहा, तो कई सारी महिलाएं उसको लेके, हाँ एक डायलॉग
वो तकिया कलाम था, वो तकिया कलाम था, वो बार बार बोलती है।
नहीं नहीं नहीं,
मुझे
आज भी लोग कभी कभी जाते हैं उसी मोड में चले जाते हैं।
नहीं, आरा आरा कोई नहीं बोलता, आरा आरा कोई नहीं बोलता।
आपको लग रहा है कि आपको सुनाई नहीं दे रहा है,
उनकी 27 साल की उम्र इस्लामिक उसमें धर्म में ही गई है, तो वो निकल जाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन उस चीज़ पे सफाई देना वो बड़ी बात है। वो उस चीज़ को मीडिया तक लाना चाहती है, शायद इस वजह से वो सफाई दे रही है। मेरा तो मानना यही है। मतलब हम भी हमारे बचपन से हम अपने घर में कोई भी कुछ भी हमने भी बोला सर, हम तो या फिर कुछ भी होता है हम बोल देते हैं सर, हम तो ये भी बोलते हैं भगवान ये क्या हो गया, ठीक है।
ओ my God, कभी बोला कि नहीं? या खुदा कभी बोला कि नहीं?
फिल्मों में गाने बने हुए हैं, कितनी फिल्मों में गाने बने हुए हैं, गाने गुनगुनाते हैं हम, सुबह जन्नत सुबह सुबह लगा लेते हैं, सुबह सुबह गाने, वही
नहीं, शाहबाज आ गए, शाहबाज
लेकिन या अल्लाह बोल दिया तो ये सफाई देने की क्या जरूरत थी सर?
मैं कह रहा हूँ ना।
ये बता दो, या अल्लाह ही अगर बोला तो सफाई देने की क्या जरूरत थी? ये बोलने की क्या जरूरत थी कि मैं आज के बाद से कभी या अल्लाह नहीं बोलूंगी, सनातन अपना चुकी हूँ।
आशीष सर, इस पे तो आप ही खुद ही अपने आप को घेर ले रहे हैं, सेल्फ गोल कर ले रहे हैं।
कैसे
अरे इसमें क्या दिक्कत है, हम तो ये कह रहे हैं
या अल्लाह ही बोला तो क्या दिक्कत है सर?
अरे भाई
बोल दिया तो इसमें प्रॉब्लम क्या है?
इसमें दिक्कत क्या है, मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ। अरे भाई मैं कोई दिक्कत नहीं है, मैं इसमें कहा, ओहो भाई मैं कोई शब्द बदल नहीं रहा हूँ।
तो या अल्लाह सबको आप बदल क्यों रहे हो?
ये जो चल रहा है, मैं दूसरा एंगल उन्होंने जो कहा वो मैं एंगल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। लोग जो कह, क्योंकि कई सारी साइट्स, एक मिनट, गलत नहीं दिखा रही, सुनो क्या है इसमें जब वो वीडियो उसने सोशल मीडिया डाला तो लोग उसको लगातार फॉलो करते निकाला, किसी ने 10-5 साइट वेबसाइट में छाप दिया कि या अल्लाह निकला, या अल्लाह निकला।
नहीं नहीं
कई सारे यूट्यूबर्स ने उसको जो उसने बोला उसको या अल्लाह नाम से टाइटल डाल के और सोशल मीडिया पे डाल दिया, लोग पढ़ रहे हैं, परसेप्शन बना रहे हैं। तो उसको देखते हुए, क्योंकि वो बहुत सारी वीडियो सारी चीज देखती है, तो उन्होंने सोचा कि यार मैंने तो ऐसा बोला नहीं है, लेकिन ऐसी
अच्छा सर,
नहीं नहीं
चीज चल रही है,
एक सवाल
गांधी
तो उसको क्यों ना सफाई दे दी?
एक सवाल यह है कि क्या एक हिंदू अल्लाह नहीं बोल सकता? तो बोल सकता तो फिर सफाई की जरूरत क्या है इसमें?
नहीं नहीं ये
एक सवाल का जवाब दे दें आशीष सर, क्या सीमा हैदर कट्टर हिंदुवादी हो गई हैं या कट्टरता उनके अंदर सवार हो गया है?
अरे भाई एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
मतलब जब उन्हें अल्लाह बोलने से इतना तो हिंदू को प्रॉब्लम नहीं होता, जो यहाँ के हिंदू है उन्हें
नहीं एक मिनट,
नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अब मैं बताता हूँ।
प्रॉब्लम नहीं होता है।
थोड़े दिनों पहले 14 अगस्त की बात थी, जब एपी सिंह उनके घर पहुंचे थे, वो एपी सिंह ने नारा लगवा दिया कि pakistan मुर्दाबाद, तो उन्होंने इसे जो हाँ बोल दिया, हाँ pakistan मुर्दाबाद, कितना बवाल मचा था। तो उन्होंने कहा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट
या अल्लाह हिंदुस्तान में मुसलमान भी रहते हैं।
उसमें तो माफी नहीं मांगी, उसमें तो माफी नहीं मांगी, बिल्कुल ठीक बात है।
बता रहा हूँ ना मैं, एक मिनट एक मिनट में एक सुन लो।
एक चीज और सर, ये वाला वीडियो भी उन्होंने ही पोस्ट करा, गिफ्ट खोलने वाला और या अल्लाह बोलने वाला, और ये वाला पोस्ट भी वो खुद या आर आर बोलने वाला,
अरे या अल्लाह बोलने वाला नहीं,
अरे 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 अरे
ठीक है।
सब अलग अलग मतलब निकाल रहे हैं,
और ये भी, और सर
उनको जो सुनाई दिया उन्होंने वो बोला, जो आप और आप जो सुनना चाहते हैं
सब अलग अलग मतलब निकाल रहे हैं, उन्होंने सुना ही नहीं है, उन्होंने सुना नहीं है।
एक चीज बताइए, ठीक है आपने ज्यादा सुना है, हमने तो कुछ सुना ही नहीं सर। एक चीज, एक पोस्ट उन्होंने वो डाला या अल्लाह बोलने वाला या आर आर बोलने वाला, और दूसरा ही पोस्ट वो माफी मांग रही है। तो सर ये क्यों, ये दोनों पोस्ट एक साथ क्यों डाले उन्होंने, चीजें क्यों करी
एक साथ नहीं बोले, वो बहुत पहले पोस्ट पड़ा हुआ था ये, उन्होंने जब सोशल मीडिया पर कैसे वायरल हुआ,
अब
सर? इंडिया में आने के बाद
शहबाज से पूछो, शहबाज
समाज से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये एक वीडियो है जिसमें पहली बार ऐसा लगता है कि वो गिफ्ट खोल के बोल रही है या अल्लाह, जो ऑब्वियस एक रिएक्शन होता है। उसके बाद उन्होंने उस पर सफाई दी कि नहीं नहीं मैं तो बोल ही नहीं सकती। आप क्या समझते हैं कि एक साइकोलॉजी क्या है इसकी सीमा की?
एक्चुअल में मुझे जो समझ में आ रहा है इसके बाद से, वो ऐसा लग रहा है कि शायद सीमा हैदर को ये लग रहा था कि मैं अपना एक परसेप्शन जो है वो बनाते चली जा रही हूँ, लोगों के दिल पर राज करते चली जा रही हूँ, और कहीं इस वर्ड को कह देने से मेरा परसेप्शन या मेरे लिए लोगों का नज़रिया बदल ना जाए, इसलिए उसने इसके ऊपर जो है एक तरीके से अपना जो है,
नहीं तो वो इस तरह से तो वो पूरे हिंदुस्तान की तौहीन कर रही हैं,
हाँ मैं वही तो कह रहा हूँ, तो उसने ये चीज़ नहीं कही। बेसिकली कहना मकसद ये है,
वो हिंदुस्तानी लोगों को कमतर आंक रही हैं।
वो बेसिकली वो क्या चाह रही थी, उसको ये लगा था कि यहाँ पर एक वन साइडेड लोग चलते हैं या वन विंग चलती है, दूसरी तरफ उसने देखा नहीं, और यही वजह है कि उसने सोचा कि यार शायद हो सकता है कि जो उसका एक ख़ास तबका है वो नाराज़ ना हो जाए, इसलिए उसने इस तरह से ऐसे जो है अपने आप को जो है जस्टिफाई करने की कोशिश की। बट हो सकता है शायद धोखे में निकला हो या जल्दबाजी में कुछ भी निकला हो, उसको अगर क्लैरिफिकेशन देना पड़ रहा है तो ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
नहीं, मैं रोहित जी से समझना चाहता हूं क्योंकि एक मोहब्बत को हम लोग बहुत तवज्जो देते हैं। ये हिंदुस्तान जब उनको एक्सेप्ट कर रहा है तो क्या एक अल्लाह बोलने पर हम उसको इतना डर लग रहा है? वो क्या हम लोगों को मैंने एक हिंदुस्तानियों की तौहीन नहीं कर रही वो?
नहीं देखिए, जब किसी आदमी को कुछ प्रूव करना होता है ना, तब वो इस तरह की बातें करता है। वो सीमा आजकल खुद को सिर्फ और सिर्फ सनातनी प्रूव करने में लगी रहती हैं, सीमा हैदर जो है। और बल्कि जो सफाई वाला वीडियो सीमा भेज रही हैं वो उसमें कह रही हैं कि आप लोग मुझ पे सवाल उठा रहे हो तो आप लोग सनातन पे सवाल उठा रहे हैं। अब आप ये देखिए ना कि वो किस एंगल पे जाकर, किस पिच पे जाकर खेल रही है। वो ये कह रहे हैं कि आप मेरे पे सवाल उठा रहे हो तो आप सनातन पे सवाल उठा रहे हो।
आप
और वो जिस तरीके से प्रचारित करने में लगी हुई है हाल फिलहाल से, हमने 15 अगस्त के बाद से लगातार देखा, चाहे जन्माष्टमी हो चाहे रक्षाबंधन हो, हर बार जय श्री राम के नारे, हर बार इस तरह का खुद को दिखाना, मतलब एक तरह से पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं, एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ मैं ही हूँ। तो उनको एक मन में एक डर होता है, एक मन में डर होगा कहीं ऐसा ना हो, जैसा कि शहबाज ने कहा, मन में डर ना हो कि यार लोग क्या सोचेंगे क्या करेंगे। लेकिन उनको ये नहीं पता, वो कहती है ना खुद को कि मैं हिंदुस्तानी हो गई हूँ, लेकिन उनको नहीं पता कि हिंदुस्तानियों को दिल कितना बड़ा है। हिंदुस्तान में हम जय श्री राम भी बोलते हैं और हम अपने यार दोस्त हैं, अब हमारे मुस्लिम दोस्त भी हैं, सब कुछ है, हम उनको ईद भी मुबारक कहते हैं, हम या अल्लाह हम खुदा भी कहते हैं, हम मंदिर भी जाते हैं, हम पीर बाबा पर भी जाते हैं, सब जगह जाते हैं।
ये जी जी, और आपने अभी देखा होगा G20 की सबसे बड़ी तस्वीर जो है, गांधी के यहाँ पूरा कतार लगी हुई थी सारे विश्व नेताओं की, सबने वहां जाकर सिर नवाया और उनका एक भजन जो है वो हर दिन सुबह गाते थे, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान। तो इसको, इस परसेप्शन को ही सीमा हैदर चैलेंज कर रही है, उसको बदलने की कोशिश कर रही है।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, चलिए मैंने आशीष की बात मान ली कि आशीष कह रहे हैं कि नहीं उन्होंने अर अर कहा, मान लिया अर अर कहा, लेकिन फिर उनको ये कहने की क्या जरूरत है कि मैं तो कभी बोल ही नहीं सकती, मैं तो कभी बोलूंगी नहीं, मतलब अपमान कर रही हैं उस धर्म का जिसमें 25-26 साल वो नहीं है।
बल्कि उनको ये नहीं पता कि हिंदुस्तान में हर जाति और धर्म का सम्मान किया जाता है।
ये मैं ये कहता हूं कि क्या सीमा हैदर का अपमान सनातन का अपमान है?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये जो इमेज पोर्ट्रे करने की सीमा हैदर कोशिश कर रही है, मुझे लगता है वो उल्टा उनके ऊपर सवाल खड़े कर रही है और ये बता रही है कि वो क्या फेक है, क्योंकि जैसे ही 15 अगस्त पर बोलना, बात बात पर भारत माता की जय, ये सारी चीज़ें दिखावे के लिए कर रही हैं, वो साफ पता चल रहा है। और जब अगर आपने ये बोला है तो ठीक है, आप उसमें आपको सफाई देने की क्या ज़रूरत है, आप ये भी बोल सकती हैं। मुझे लगता है कि इसमें इतना ऐसा बोलने की ज़रूरत नहीं थी कि मेरे मुँह से अल्लाह निकल नहीं सकता। ये सारी चीज़ें बता रही हैं कि भाई वो फेक है और पूरी तरह से वो जो इमेज पोर्ट्रे हो रही है ना, वो गलत हो रही है।
क्या इतनी कट्टरता हिंदुस्तान कबूल करेगा?
सब बिल्कुल कबूल नहीं करेगा, क्योंकि हिंदुस्तान में हर जाति, हर धर्म, हर तबके का सम्मान किया जाता है और उनके मुंह से निकल भी गया तो वो इस चीज़ पे जस्टिफिकेशन ना दे, क्योंकि हमारे हिंदुस्तान का दिल इतना बड़ा है कि वो हर धर्म का सम्मान करता है। अगर आपके मुंह से निकल भी गया तो उसके लिए जस्टिफिकेशन देने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं थी।
है?
और ये तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, सीमा हैदर को एक्सेप्ट किया है, वहां से आई है, सबने खुले दिल से बाकायदा वो जिस तरह से फेस्टिवल सेलिब्रेट करी है, सब उसको बहुत बधाइयाँ दे रहे हैं।
आशीष जी का रिएक्शन बहुत जरूरी है, वो फिर रिसर्च कर रहे हैं लगातार। नहीं नहीं नहीं, अच्छा
नहीं, मैं खबर बना रहा हूँ, अब आपके 10 बजे का बुलेटिन बना रहा हूँ भैया, जो आपने छोड़ रखा है।
ओके ओके, लेकिन ये बताइए,
हाँ, रन प्लस आशीष। हाँ बताइए।
आप ये बताइए कि क्या सीमा हैदर का के से कोई सवाल करेंगे तो वो सनातन पर सवाल हो जाएगा? क्या सीमा हैदर अल्लाह बोल देंगी तो सनातन का अपमान हो जाएगा? आखिर सीमा हैदर के दिमाग में चल क्या रहा है, क्या दुविधा है?
नहीं, दुविधा नहीं, उनके मन में डर है। डर इस बात का है क्योंकि जिस तरीके से प्रूफ एक आदमी होता है ना कि अब अपनी नौकरी को ही देख लीजिए, हम दूसरे न्यूज़ चैनल में जाते काम करें तो हमें प्रूफ करना पड़ता है, या कोई बच्चा आया हमारे यहाँ तो प्रूफ करता है कि भाई हाँ मैं काम का हूँ, मेरे सिलेक्शन सही हुआ है।
नहीं नहीं, तो ऐसा नहीं, हम नहीं ऐसा नहीं करते हैं कि हम
मेरी बात नहीं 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 नहीं
लेकिन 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 हम अपने पिछले संस्थान की बुराई नहीं करते हैं।
नहीं करते हैं, मेरी बात सुनो। हाँ वो बातें अलग है, वो चीज़ें अलग है।
अलग कैसे हैं?
एक मिनट
नहीं नहीं,
जब आपने वो एग्जाम्पल दिया
मेरी बात,
मैं
आप उसको फिर उसी से
मैं अभी
पूर्णिया से दिल्ली आया हूं, इसका मतलब ये नहीं कि पूर्णिया मेरे लिए खराब हो गया।
नहीं वो नहीं कह रहा हूँ मैं, बात एक छोटी सी, मैं वहां नहीं जा रहा हूँ, आप बहुत पीछे चले गए, लंबा रनअप आपने ले लिया अडानी एंड से। मैं कह रहा हूँ कि मैं इतना कह रहा हूँ कि डर इस चीज का है कि मतलब मैं अगर जैसे जिस तरीके से आप लगातार देखो ना,
पहली बार देख रहा हूं कि आशीष जी को शब्द नहीं मिल पा रहे हैं।
नहीं नहीं शब्द मिल रहे हैं, शब्द मिल रहे हैं, शब्द मिल रहे हैं, नहीं नहीं मन में, ओ एक मिनट मेरे भाई सर, मन का चोर, मेरी बात सुनिए ना, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
मन में चोर, मन में चोर, मन का चोर।
मन कहानी ये है कि अभी 2-2.5 महीने हुए हैं, अभी जब पहले सारे त्योहार आ रहे हैं, आप समझिए रक्षाबंधन, नागपंचमी और
नहीं तो ईद की सेवैयां नहीं खाएंगी अब।
एक मिनट, सब चीज पहली पहली बार आ रहा है, ये जो पहली पहली बार वाला है ना
नहीं, पहला पहला प्यार है तो ईद की सेवैयां नहीं खाएंगे अब। नहीं, आप बताइए।
बाबा, आप बात ही पूरा नहीं करने देने हैं, बात ही पूरा करने नहीं देने। ईद की सेवैयां भी खाएंगी और अगले साल हम राखी बंधवाने फिर जाएंगे।
हाँ, मैं वही चाह रहा हूं कि
और बताइए, नहीं हाँ हो सकता है pakistan जाना पड़े, <laughs> हो सकता है जाना पड़े, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे जो मैं कहीं से भी जाऊंगा वो मेरे रिस्क है, छोड़िए ना।
pakistan, लेकिन आप तारों के नीचे समझ जाइएगा।
मैं कह रहा हूँ कि देखिए डर है, अभी डर है, डर ये है कि क्योंकि परसेप्शन बड़ी जल्दी बनता है, वो हिंदू है ऐसे कैसे निकल गया मुंह से, तो उनको भी वो अपने आप को प्रूफ कर रही है, सारे धर्म त्योहार तीज मना करके प्रूफ कर रही है,
नहीं नहीं भाई, हर हिंदू बोलता है। आपने देखा नहीं उर्दू और अल्लाह और खुदा या खुदा।
लेकिन उनको जो होता है ना कि एक अंदर से मन में डर होता है कि 100 करोड़ की पॉपुलेशन ये है, सबको सपोर्ट में, मतलब होता ना कि भैया हमको इनको सपोर्ट में लेना है, हमारे हक में रहें और हम ऐसा कोई गलती ना कर दें, क्योंकि आप देखिए बड़ी छोटी छोटी चीजें कितनी जल्दी वायरल हो जाती है ना।
तिनका किसकी दाढ़ी में होता है? तिनका किसकी दाढ़ी में होता है?
चोर की दाढ़ी में
तिनका किसकी दाढ़ी में होता है?
चोर की दाढ़ी में।
सर चोर की दाढ़ी में होता है।
तिनका किसकी दाढ़ी में होता है?
चोर की दाढ़ी में। और मुझे लग रहा है आप सीमा को इतना ज्यादा क्यों डिफेंड कर रहे हैं, लग रहा है पता
नहीं, मैं नहीं
नहीं, मैंने कहा हम तो कह रहे हैं कि ठीक है नहीं निकला उनके मुंह से, लेकिन उनको कम से कम ये नहीं कहना चाहिए था कि मैं कह ही नहीं सकती, मेरे मुंह से निकल ही नहीं सकता।
चल रहा है।
ये कैसे पॉसिबल है?
लेकिन हो सकता है आशीष ने जैसे बताया था कि वो भविष्यवाणी भी करती है हिंदुस्तान आके, इन्होंने बताई थी खबर कि उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि विराट कोहली सेंचुरी बनाएगा, और उसके बाद फिर इन्होंने जो है उसकी तारीफ में वीडियो बनाया कि सीमा की भविष्यवाणी सच हो गई और विराट ने सेंचुरी बनाई।
नहीं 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 नहीं, मैंने नहीं कहा, नहीं ना ना भविष्यवाणी नहीं, मैंने कहा था कि सीमा ने कहा था, सीमा ने ऐसा भविष्य टाइटल तो क्या क्या दे देते हैं कि यहाँ मारकाट हो गई, न्यू
अब वो भविष्यवाणी भी करती है। आपने भविष्यवाणी शब्द का इस्तेमाल किया था,
नहीं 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 नहीं
चाकू चल गए, गजब
भविष्यवाणी,
नहीं नहीं नहीं
बात कर रहे हैं आप,
भविष्यवाणी
नहीं नहीं, वो
गजब बात कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे जो आप टाइटल किसी चीज का देते हैं वो अलग बात होती है।
नहीं नहीं, वो एक अलग चीज है, वो एक
यहाँ
नहीं,
हमारा
FIR दर्ज हो गई,
आपने मुंह से बोला भविष्यवाणी,
नहीं, आप प्रोफेशनल सीक्रेट्स।
मैंने कहा कि उन्होंने भविष्यवाणी की है, हम तो लेंगे ना, नहीं उन्होंने की है, उन्होंने भविष्यवाणी की, मैंने मैंने नहीं कहा कुछ इसमें।
तो भविष्यवाणी क्या हुई? और मैं क्या कह रहा हूं, आपने ही तो कहा कि उन्होंने भविष्यवाणी की।
नहीं, उनका जो भाई भविष्यवाणी यही है कि वो भाई कोई बोलता है, अब मान लो लोगों ने उन्होंने भविष्यवाणी की है।
सीमा जी ने उपवास रखा था जीत के लिए ना, सीमा जी ने
नहीं, उपवास तो नहीं रखा था, जीत के लिए कोई उपवास नहीं था।
खाली वो खाना खा के उपवास रखा था।
हाँ, खाना खाने वाला उपवास था, बर्गर पिज्जा वाला उपवास था कुल मिला के। तो ये कहानी है।
तो
मैं किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, पहली बार बोल रहा हूँ कि जो
अरे वो सबको पता है कौन
या खुदा
चीजें नहीं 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 नहीं, मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं सपोर्ट नहीं, हाँ डिफेंड कर रहा हूँ।
सर आप सपोर्ट नहीं कर रहे, डिफेंड कर रहे हैं, डिफेंड कर रहे हैं।
एक पॉइंट है, डिफेंड सपोर्ट दोनों चीजें अलग अलग। एक मिनट
सपोर्ट की डेफिनेशन मत बता दिए सर।
नहीं,
अनिल देखो, दो चीजें इसमें, दो चीजें हैं।
<laughs>
देखिए, जो मेरे कान में सुनाई दिया, जो मेरे कान में सुनाई दिया वो मैंने बात कही है।
कौन से कान से सुना था?
नहीं,
मैंने दोनों कान से सुना था और एक कान से निकाला नहीं, एक कान से सुन के एक कान से निकाला नहीं, मैंने उसको 4 6 बार 8 बार 10 बार सुना।
अच्छा, ऐसे भी और ऐसे भी। <laughs> तभी आपको ज्यादा सुनाई दिया, तभी आपको आर आर सुनाई दिया।
या खुदा, या खुदा, हम तो यही दरख्वास्त करेंगे,
रा रा दो बार बोला था या तीन बार? रा रा दो बार बोला था या तीन बार?
आ रहा
वो मूवी को प्रमोट तो नहीं करी थी, वो आ रहा।
या खुदा, हम तो यही दरख्वास्त करेंगे कि इसकी जोड़ी सलामत रहे, ये सीमा और सचिन की, और वो एक अमन की ज़िंदगी जिए।
हको
लेकिन ये भी खुदा से दरख्वास्त करेंगे कि वो उसके जहन में इतनी सलाहियत दे।
लेकिन भारत के कानून से क्लीन चिट मिलने के बाद ये आपको जरूर बोलना चाहिए।
खिलने, हाँ, क्लीन चिट मिलने के बाद
सच्चाई के साथ।
सितंबर में इसी महीने मिल रही है खबर है, ये भी बता दीजिए।
तो ये चकल्लस इसी तरह जारी रहेगी। आप देखते रहिए इंडिया न्यूज़ का digital platform. Thank you.